आयुद्या क्या आप राम भरोसे है इस सवाल का जवाब बारिस में आयुद्या से आती कुछ तस्वीरे दे रही है जहां आयुद्या की हाइटेक सड़क रामपत और जनम भूमी पत जिदर से रामभक्त राम मंदर में प्रबेश करते हैं वहाँ पानी ही पानी नजरा रही ह मानो सर्यू की लहरे बह रही हो इतना ही नहीं आयुद्या की सुरच्छा में तैना सुरच्छा कर्मियों के कैम्प में भी बारिस का पानी घुज जाता है इसके अलामा आयुद्या समेत आसपास से आये सृत धालों को इलाज देने वाला स्री राम अस्पताल भी बारिस की पानी के दलदल में दूबा नजर आ रहा है सासन प्रसासन को करोणो रूपए का विकास करना तो दिखा लेकिन बारिस के पानी की निकासी की व्यवस्था को लोगों ने ऐसे इग्नौर कर दिया जैसे मानों उनका कुछ लग ही नहीं रहा हो इसके अलावा विकास की पोल तब खुलता है जब जनमभुवी पत्विल्डा धरमसाला के सामने पानी ही नजर आता है यहीं से रामभक्त प्रभुराम के मंदिर में दर्सन करने के लिए जाते हैं लेकिन जिनके पैर पकारने का कार आयोध्या के मानिनियों ने कराया था उनसे पूछो पूछो मत दो घंटे की बारिस के मौसम को बैमान बताकर अयोध्या के करता धर्ता भले ही विकास का धिडोडा पीट रहे हैं लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और बया कर रहे हैं दर्शन गरने आए शिराम का प्रभू के दर्शन गरना भी या पानी का बहुत बुरा थाल है अई अध्या का जो करनिक्षेन हो जिए वो नहीं है जबकि ये टाटा ने बनाया है टाटा कमपनी का थीका था इस तरह बांग करती टाटा कमपनी काम देखिए पाने गुशक फल्च का आपा इनकर दिया रहं न ₱ कॉयुजखन रहते हैं जो हमने सोचा था कि विकास होगा वह विकास नहीं हो पाया आप पानी मेरा रहे हां कभी बावी समी तोचा नहीं आपके कितोड़ा है जाना पड़े हुनों चालितो afford का राहे है बवान्सीराम का दर्संद करना है, जी देखिए में प्रोब्लम है कि जो भी हमारा सब ठीकदार होते हैं, इनका सिर्फ एक ही मकसद है, कैसे भी करके मतलब कैसे लूट की आजाए, सरकार निजिना चलती है, ठीक है, उसमें सिर्फ इनका एक ही मकसद होता है, मतलब 60% काम हो बागिर की 40% जो है पैसे अपने पोकेट में चले है ठीक है इसी वह जो भी जो पानी का समस्य है मेन कुरोनी भरेट जार इनका अब सिर्फ की मकसद है किस तरह से पैसे लुटा जाए अगर बढ़ियां से काम हुआ होता अच्छे सा देख रहें में तो ऐसी नो कुमार बढ़ेगा